हेलो दोस्तों नमस्कार मैं आमिट सिंगेरेस आप सभी कम आप दसनार के क्लस्स के इस यूट्व चैनल पर स्वागत करता हूं जहां पर हम लोग डिस्कुस कर रहे हैं आपके बिहार बोर्ड के हिंदी मेडियम्स के उन बच्चों के लिए महा संग्राम का स्रीच लेकर आये ह यो हिंदी मेडियम्स से बिलोंग करते हैं और हिंदी मेडियम्स में एक्जाम दे रहे हैं उमिद करते हूं आपके एक्जाम सही तरीके से जा रहा है और आज शर्षवती पुजा के उपलक्ष में आप सभी को एक फिर से अब्जेक्टिव का सिरीज आपको प्रवाइड कर बहुत जल्द ही प्रवाइड कर रहा हूं वीडियोज कैसा लगेगा यह कमेंट करके ज़रू पताएगा अंत में और वीडियोज को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक लाइक किजिएगा सेर किजिएगा और दोस्त चैनल को सब्सक्राइब करेगा शुरुवात करते हैं यह पौधे जो जलिये वातावरण में नहीं पाय जाते हैं वो कौन होते हैं पहला हाइडरीला दूसरा हमारे पास थ्रापा तिसरा निलंबो और चोथ्रा बबुल तो हमारे पास इसका करेक्ट अंसर होने वाला है बबुल दूसरा कोश्चन है हमारे पास कि मरुद्भिद अनुकुलन का उधारण कौन सा है तो यहां पर करेक्ट अंसर होने वाला हमारे पास नागफणी याद रखेंगे तिसरा कोश्चन हमारे पास है कि मौस का पावस्दा सुस्क वातावरण में अपना जीवन चक्र पूरा नह हमारे पास है क्योंकि यहां पर पानी की कमी की करण हो पानी की कमी की करण आपना जीवन चक्र पूरा नहीं कर पाते हैं यहां पर करेक्ट अंसर होगा हमारे पास ए राइट सो करेक्ट अंसर टूस्ट कोश्चन इज ए प्रति जावी की प्रतिरोधी जीवानु का भाव इन में से किसका उदाहरण है तो इसका करेक्ट अंसर होने वाला हमारे पास किशी शमुदाय में पुर्वस्थित विभिनता है यानि कि करेक्ट अंसर हमारे पास सी कि चौथा को पांचवा कोश्चन है हमारे पास कि टिड़ा क्या है पिड़ा क्या है तो इसका करेक्ट अंसर हमारे पास है आपका यह आपका प्राथमिक बोगता है यानि कि हमारे पास ओप्सिन नमबर बी नेक्स कोश्ण है हमारे पास कि जनसंक्या अधिक होने शे क्या होता है जनसंक्या अधिक होने शे हमारे पास क्या होगा तो यह हमारे पास आय में कमी होगी यह भी सही होगे जमीन में कमी होगी यह भी सही है पर ब्यक्ति और आपका खनीज तत्व की कमी होगी यह भी सही यान मृतियों कि शंख्या को क्या कहते हैं किसी खास आबादी में प्रद्ट्प अगला कोशन ऑशे है कि अगाला केश्च६ाम फीडियों कंके श्थाई किसे संबंधित है तो यहां इन में से कौन किट वक्षी पौधा है तो यहां पर हमारे पास करेक्ट आंसर होने वाला हमारे पास रोसेरा और 35 दोनों है इसलिए हमारे पास हो जाएगा करेक्ट आंसर हमारे पास है इसमें से करेक्ट आंसर हमारे पास जलोदभीर यानि कि जल में रहने वाला तो इंगलिस में इसी को ट्रापा बोलते हैं और हिंदी में सिंगहड़ा बोलते हैं गरवा कोशन है कि स्थालिये जीवधारियों की जनसंख्या घनत्व किस पद में मापा जाता है अस्थानी अस्थालिये अस्थाल पर रहने वाले जीवधारियों की जनसंख्या का घनत्व जो है किस पद से मापा जाता है चार आपस है जीवधारी बटा में मीटर जीवधा यहां पर मिस्टेक आप्शन सारे चीज़े एक ही हो चुके हैं आप कोई भी आप्शन क्लिक करोगे सारे सही है यहां पर आप कोई भी आप्शन सेलेक करोगे काफी सही है करें कि जन्दर 100 प्रतिशत तथा मिर्तिव दर 10 है समस्टी समुदाय में 1000 व्यक्तिव इसे से प्रकिर्तिक व्रेधी दर कितना प्रतिशत होगा तो यहां पर हमारे पास करेक्ट आंसर क्या होने वाले हैं जल्दी से जल्दी बिताइए यहां पर नौ परसेंट होंगे अगला कोशन है कि कवक मूल एक उदाहरन होता है किसका कवक मूल किसका उदाहरन होता है चार अफसन हमारे पास सिम्बार्टिक बंधुत यानि कि सिम्बार्टिक एसोसियेशन दूसरा चीज हमारे पास पाहे पर जीवी तिसरा अंतर जीवी अंतर पर जीवी अच्छो था अपगटक यहां पर करेक्ट आंसर होगा हमारे पास सिम्बार्टिक बंधुत गरे पर भ प्लसर मैंनस सो इसका करेक्ट अंसर हमारी पॉस क्या होने वाला है पहुत यासान वने वाले है प्लसर माइनस एक घाटा होने वाला एक और प्लस इक to गगए है ऐसा हो पकारिता का उदहरण क्या है जाना करकिंगे यहां पर लिखाओ फ्ल क खुलrie patio lunch क्या है लेट इस आपका like इन यानी को option number C अगला question है कि root cap इन में से उपस्तित होता है किसमें root cap उपस्तित होता है बहुत यह आसान सवाल है इसमें hydrophite में आपका root cap उपस्तित होता है अगला question है कि गुरूत्यों के प्रभाव के विरुद भूमी जो जल की मात्रा संचेट करती हैं उसे क्या करते हैं इसका अधिक्तम ब्रिधिदर्ग पाया जाता है किसमें सबसे अधिक ब्रिधी दर देखने को मिलता है सबसे अधिक करेक्ट आंसर क्या होगा हमारे पास चार आफसन हमारे पास है तो यहां पर इर्द गिर्द छिठला पानी के छेत्र को क्या कहते हैं तो यहां पर बहुत ही असान है यह याद रखेंगे यह हमेशा आपको काम आएगा लिटरल जोन यानि लिटरल एरिया है कि एक बड़े छेत्रिये भौमिक इकाई को विशाल वनस्पतिक प्रकार और संबंदित फौना द्वारा जाना जाता है क्या है इसका करेक्ट आंसर हमारे पास है बायोम यह बायोम का पूरा का पूरा डिफिनीशन है अगला कोश्चन है कि मिर्दा में उपस्तित राइजोमियम जीवाडू राइजोमियम बैक्ट्रिया जो समझ लीजे और परत्यक चुरूप से पौधे की आबाधी में किस प्रकार विर्धी करते हैं तो यहां पर करेक्ट आंसर बहुत ही आसान आपको तो पता चल चुका ह अगला कोश्चन है कि अंतर जातिये प्रत्योगिता के चलते एक ही जाती के जीव एक दूसरे से दूर होते जाते हैं अंतर जातिये प्रत्योगिता के कारण एक ही जाती के जीव एक दूसरे से दूर होते जाते हैं इस क्रिया को क्या कहते है चार अफ्सन हमारे पास है प्रिथक की करण समूही करण और आपके पास समरुख बितरण और चोथा हमारे पास एकत्री करण जिसका ध्यान रखना काफी महत्त्पूर्ण हो जाता है तो यह सारे के सारे जवाप सं दिख रहें सदस्य हो कि संख्या अieur्म परकार यह यह जो रही है निश्चिति छहत्र यह परकार यह में पास करेक्ट आंसर होगा यहां पे डिए इन में से सभी नेक्स्ट क्या रहा है सरक प्रकृति में दो बिभिन स्पेसिज के बीच अंतर जाती अंतर जनन क्यों संभव नहीं हो सकता है तो यहां पे करेक्ट आंसर हमारे पास हो रहा है अगला क्यों से आबादी सदा परिवर्तन सील होती है तो 4 अप्सन हमारे पास है भौतिक जैविक ए और बी और इन में से कोई नहीं तो यहां पर हमारे पास भौतिक भी होगा जैविक भी होगा इसले में इसले मारे पास आपर सी होने वाला है कि ए अगला कोश्टान हमारे पास है कि कि सी आबादी का सवरूप निर्भर करता है किसպे हमारे पास कि ए अगर यह सवरूप करता है तो हमारे पास वीत्रना पर भी निर्वाद करता है और जातिय रचना पर भी निर्वाद करता है यानि हमारे पास correct answer to this question is none other than यानि हमारे पास यहां पर correct answer होगा डी इस अठाइसवा question इस पर आप से कह रहे है सर कि इन में कौन रसायन अबादी के संचार स्थापित करने में मदद करता है इन में से कौन रसायन अबादी के जीवों के बीच संचार स्थापित करने में मदद करता है पहला option हमारे पास टाइलीन दूसरा इंजयम तिसरा फिरुमोना चोता इन में से कोई नहीं तो यहां पर क्या क्रेक्ट आंसर होने वाला है यहां पर क्रेक्ट आंसर होने वाले हैं फिरो मोना यानी कि C नेक्स्ट कोशन हमारे पास है कि जनन प्रिथकता आवश्यक है पहला हमारे पास अफसन जीवों की अस्थित्टों के लिए बिभिन जातियों के इसू सस्पस्टता बनाये रखने के लिए गणीज का नकलन करने के लिए क्या होगा करेक्ट आंसर इसमें से यहां पर करेक्ट आंसर होने वाला हमारे पास बिभिन जातियों के सूस्पस्टता बनाये रखने के लिए यहने कि करेक्ट आंसर हमारे पास बी राइट नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है कि आबादी का अस्थान होता है किसके इसके अ हमारे पास स्पेसिज के अधिनस्त होता है स्पेसिज पर आपका डिपेंड करता है कि उसकी अबादी क्या होता है ठीक है करेक्ट अंसर स्पेसिज के अधिनस्त 35 कुश्चन नमबर हमारे पास आ गये सरकार और जैविक सक्ति का मान किस से निकाल जाता है जन्दर से मरतिवीदर घटाकर जन्दर से म tapping जोड कर जन्दर कि मिरतिवीदर से और इन में से कोई नहीं तो अगला कोश्चन है कि सर अबादी का प्रसरन कीन पर निर्वर करता है तो यहां पर अमारे पास होगा यह सारे के सारे पर निर्वर करता है आगमन पर भी बहिर गमन पर भी अस्थानांत्रन परम पर भी अगला कोश्चन है इन में से कौन बहुरूपता को दर्साता है चार अप्सन हमारे पास है इस पाइरो गायरा खजूर मधुमक्खी पपीता यहां पर करेक्ट आंसर हमारे पास है सॉरी मैं मिस्टेक यहां पर कर पास बहुरूपता का मधुमक्थी कि एक ही जाती के जीवों के समाजिक अस्थानिक संगठन को क्या कहते हैं यहां पर हमारे पास होने वाला है अबादी यहने कि करेक्ट आंसर तो दिस पर यहां पर समाने तो कहां पाय जाते हैं यहां पर यहां एसा ही कुछ आया था लेकिन थोड़ा सा अलग है यहां और यहां पर और यहां पर करेक्ट आंसर ना तो महरुद्बा ना तो जलत भीद ना तो मिश्रूफाइट्स और हमारे पास करेक्ट आंसर होगा लवड़ोद भीद लवड़ोद भीद याद रखें यहां में 38 कोश्चन है कि वायू सन्रचना का जयमितिये निरूपण किसकी विश्चता है तो हमारे पास समस्ठी की विश्चता है ठीक है अगला कोश्चन हमारे पास है सर कि प्रित्वी के निकट का वायू मंडल का च्छेतर क्या कहलाता है तो यह हमारे पास होता है ट्रापोस्फियर अगला कुशन हमारे पास है कि लाइकेन किसका समुहन है यानि किस से किसके मिल करके बना हुआ लाइकेन आपको पता है यह सवाल और कवक का समुहन है को कुशन है कि जाती की जैविक अधारना मुख्यता अधारीत होती है गता है किवल प्राजनन की वेधी पर बागुवल और चारीरा चीज नहीं वोडिटू क्वेशन नमबर है कि एक छोटी मचली सार्क के आधार पर बेस पर चिपकी रहती है और इससे भोजन प्राप्त करती है या संभंध क्या कहलाता है एक छोटी मचली सार्क के आधार पर चिपकी रहती है और इससे भोजन प्राप्त करती है यानि कि छोटी मचली जो होती है न सार्क जो बेस होता है न नीचे वाला हिसा उस पर चिपकी रहती है और वहां से भोजन प्राप्त करती है इस संबंध को क्या कहते है इस संबंध को क हमारे पास चार अपसन हमारे पास है ऑक्सिलोफाइट, लितोफाइट, एरियोफाइट, हिलोफाइट tutte दी टा वे किटों को खाते हैं बस के लिए मास के लिए ऑक्सिजेन के लिए खनेज्यों के लिए anh dá यह सवाल आपको मैंने कितनी बहुत बार बताया है कि वहाँ पे उसको मांस नहीं चाहिए, ऑक्सिजन नहीं चाहिए, खनीज नहीं, वो सारा चीज मिल दार है उसको, नाइट्रोजन नहीं मिल पाता है, इसलिए नाइट्रोजन को लेने के लिए किट बक्ची पौधे किट को खाते हैं 45th question कौन पुकिट बक्ची पौधा है यह हमारे पास यह और भी दोनों होगा राइट रेपेंथिस और रोसरा दोबराय है जलिय पौधों में कटी फटी पतियां होती है क्या जलिय पौधों में कटी फटी पतियां क्या होती है चार आपसन हमारे पास सतही छेत्रफल कम करने के लिए सतही छेत्रफल बढ़ाने के लिए जल धाराओं का प्रभाव कम करने के लिए और रंद्रों की शंक्या बढ़ाने के लिए तो यहाँ पर जहाँ पर भी हमारे पास करेक्ट आंसर होगा गला कुश्चन है हमारे पास कवक मूल उदाहरण है किसका कवक मूल किसका उदाहरण है ये भी हमारे पास सवाल आया है और इसका भी आंसर हमारे पास होगा सहजीवी समबंद ठीक है यह ये भी सवाल हमारे पास आया हुआ है इससे पहले भी आया था इस दाट क्लियर सारे चीज़े आपको समझ में आरे राइट अगला क्यूशन हमारे पास यह है निम लिखित में से कौन सा मरोद भिदी है चार अफ़सन कैपरिकस कैपरिस कमल चाइना रोज और आलू यहां पर करेक्ट अंसर होने वाला हमारे पास कै अगला है ईसर की वाईयु द्वारा अस्थानांतरियत मिरदा क्या होती है चार अफ़सन हमारे पास अलूव्यल ग्लैस्शीव और यहां पर हमारे पास करेक्ट अंसर होगा यह लीन कौन सा पौधा मैंग्रूव छेत्र में पाय जाता है तो पहला अप्षन हमारे पास राइजोफोरा दूसरा बबूल तीसरा चीड चौथा टेक्टोना तो यहां पे हमारे पास करेक्ट आंसर होने वाला है आपका राइजोफोरा और लास्ट कोश्चन सर इस सीरीज का अधिक लवण सांद्रता वाली चारिय म्रिदा में उगने वाले पाउधे कौन होते हैं मर्द भी दी हमला तीसरा लवणोद भी दी तीसरा सालोद भी दी और जोथा जलोद भी दी यहां पे करेक्ट आंसर हमारे पास होगा पी डैट इस आपका लवणोद भी दी दोस्तो वीडियोज कैसा लगा आप कामेंट करके ज़रू बताइएगा और उमीद करते हूं। आपको वीडियोस पसंद आया। आगर वीडियोस पसंद आया तो वीडियोस को लाइक की जिए दूस्तों के साथ सेर कीजी। चैनल को सब्सक्राइब कीजी। ताकि आग आगले वीडियोस at् accessible तरीके से लेहा रहा हूं आपको और आप सभी को सबस्वति पूजा की ठेट सारी सुब कामना है आज के लिए बस इतना ही थैंक यू सुमाइब स्वस्त्र हैं मस्तर है तुअ अधूस्तर हैं और यहीं व्यस्त्र हैं क्योंकि आपकी व्यस्तता आपके एकजामस में एक अच्छा रिजल्ट दे सकती है आज के लिए बस इतना ही थैंक यू सुमाइब